हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा सात का गृह कौशल यानी कि गृह विज्ञान, ठीक है, पढ़ेंगे। आज हम लोग पाठ एक पढ़ेंगे। हमारे पाठ का नाम है Uttam swasthya. तो आज हम लोग इससे प्रश्न उत्तर देखेंगे। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं, बहुविकल्पी प्रश्न, सही विकल्प को चुनिए। ठीक है, जो इसमें से सही विकल्प होगा उसे ही हम लोगों को चुनना है। तो प्रश्न कौन पहला हम लोगों का, संतुलित आहार के विभिन्न पोषक तत्व हैं। तो कौन कौन से वे तत्व हैं? देखिए, क नंबर है प्रोटीन, ख नंबर है वसा और ग नंबर है कार्बोहाइड्रेट और घ नंबर है उपरोक्त सभी। तो इसमें से उपरोक्त सभी सही हो जाएगा, यानी कि संतुलित आहार में के विभिन्न पोषक तत्व प्रोटीन भी है, वसा भी है और कार्बोहाइड्रेट भी है, इसीलिए इसमें घ नंबर सही होगा, उपरोक्त सभी। चलिए प्रश्न दूसरा देखते हैं, विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग। तो विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? क नंबर है रतौंधी, ख नंबर है एनीमिया और ग नंबर है रिकेट्स और घ नंबर है घेघा। तो इसमें जो है विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग हो जाता है, तो इसमें क नंबर सही हो जाएगा। चलिए प्रश्न दूसरा देखते हैं, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। इसमें प्रश्न पहला है, लौह तत्व की कमी से कौन सा रोग होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा रक्त अल्पता। प्रश्न दूसरा है, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए किस प्रकार का आहार आवश्यक है? तो इसका उत्तर हो जाएगा संतुलित। ठीक है, चलिए प्रश्न तीसरा देखते हैं, लघु उत्तरीय प्रश्न। तो इसमें पहला प्रश्न है, लौह तत्व किन किन भोज्य पदार्थों में पाया जाता है, उनके नाम लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा पालक, सेब, चुकंदर, अनार, खजूर, गुड़ आदि। यानी कि लौह तत्व के भोज्य पदार्थ में किस भोज्य पदार्थ में पाए जाते हैं? तो पालक में भी, सेब में भी, चुकंदर में भी, अनार में भी, खजूर में भी और गुड़ में भी, और ऐसे ही आदि सब हैं उन सभी में। तो चलिए प्रश्न दूसरा देखते हैं, एनीमिया रोग के कोई दो लक्षण लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा एनीमिया रोग के दो लक्षण निम्नलिखित हैं। वो कौन कौन से दो लक्षण हैं? जब एनीमिया रोग हो जाएगा तो कौन कौन सी लक्षण हम लोगों में दिखाई देने लगेंगे, मैं आज आपको बताऊंगी। तो देखिए क्या होने लगेगा। पहला तो शरीर में खून की कमी हो जाएगी और दूसरा पैरों में सूजन हो जाएगा। जब शरीर में कमी, खून की कमी हो जाएगी तो पैरों में सूजन भी होने लगेगा। ठीक है, यही दो कारण हैं। चलिए प्रश्न चौथा देखते हैं, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो इस देखिए इसमें पहला प्रश्न है, घेघा रोग के कारण, लक्षण एवं उपचार लिखिए। तो जो घेघा रोग है उसका हम लोगों को पहले कारण बताना है कि किस कारण होता है, फिर उसके बाद इसका लक्षण बताना है कि कैसा मतलब इसका लक्षण रहता है, आखिर इसमें होता क्या है, और इसका उपचार यानी कि यह कैसे ठीक हो सकता है। तो चलिए इसको देखते हैं। पहले कारण देखेंगे। इसका कारण है कि आयोडीन की कमी से, आयोडीन की कमी से घेघा रोग होता है, यही इसका कारण है। अब इसका लक्षण देखते हैं। लक्षण है गला फूल जाना, यानी कि गल ग्रंथियों में सूजन। ये जो हम लोगों का गला है वो फूल जाता है, ठीक है। और दूसरा इसका है लक्षण शारीरिक एवं मानसिक विकास रुक जाना, ठीक है। और इसका उपचार कैसे होगा, तो आयोडीन युक्त नमक आदि, ठीक है। तो चलिए प्रश्न दूसरा देखते हैं, कुपोषण क्या है, इसके कारण लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, शरीर को स्वस्थ रहने के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकता हो पड़ती है, जैसे प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, खनिज, लवण आदि। शरीर में इन पोषक तत्वों की मात्रा आवश्यकता से कम या ज़्यादा होने ही कुपोषण कहलाता है, ठीक है। चलिए प्रश्न देखते हैं अगला, कुपोषण के अन्य कारण निम्न हैं। देखिए इसमें था ना कि इसका कारण भी बताना है। पहले तो हम लोग को बताना था कि कुपोषण है क्या, तो हम लोगों ने कुपोषण देख लिया। अब देखते हैं इसके कारण, इसके कारण आखिर हैं क्या, उन सबको देखेंगे। तो इसका पहला कारण है अल्प पोषण, दूसरा कारण है अति पोषण, और तीसरा कारण है भोज्य पदार्थों में मिलावट, और चौथा कारण है जनसंख्या वृद्धि, और पांचवा कारण है अस्वच्छता, ठीक है। और छठवां कारण है इसका अज्ञानता यानी अशिक्षा आदि, ठीक है। तो दोस्तों आप सभी को हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।